Hello friends, welcome to Ghatna Chakra series. और आज हम लोग घटना चक्र सीरीज के तहत अपवाह तंत्र देखने वाले हैं और ये खास करके गंगा नदी तंत्र के बारे में कुछ नोट्स हैं उसको देखेंगे। फिर इससे रिलेटेड जितने भी प्रश्न पूछे जा चुके हैं उन उन प्रश्नों को हम लोग इस वीडियो में देखने वाले हैं। ठीक है, चलिए अपवाह तंत्र देखिए, गंगा नदी तंत्र। इसमें देखिएगा, ये अपवाह तंत्र का मतलब क्या होता है कि किसी भी देश का जो नदी प्रणाली होता है, कौन-कौन सी नदियां हैं, उससे संबंधित जितने ही प्रश्न होता है होता है उन तमाम चीज़ों का अध्ययन अपवाह तंत्र के अंतर्गत ही किया जाता है। ठीक है, आज हम लोग देखते हैं गंगा नदी तंत्र। इसमें देखिए, हिमालय की नदियां पूर्ववर्ती अफवाह का उदाहरण है। ठीक है, ये हिमालय के उत्थान क्रम में निरंतर अपरदन कार्य करती रही हैं, अतः इनके द्वारा गॉर्ज, महाखड्ड आदि का निर्माण किया जाता है। ठीक है, इस प्रकार की नदियां सिंधु, सतलज, गंगा और ब्रह्मपुत्र नदियां, ये नदियां जो है हमेशा गॉर्ज, महाखड्ड का निर्माण करते रहती है। गंगा भारत की सबसे लंबी नदी, यानी कि इसकी लंबाई 2525 किलोमीटर है। पहले 2510 देता था, लेकिन अब जो है इसकी लंबाई 2525 ही राइट है, इसको मारिएगा। ठीक है, इसका उद्गम गंगोत्री हिमानी के गोमुख से होता है। इसका उद्गम कहाँ से होता है? गंगोत्री हिमानी के गोमुख नामक स्थान से होता है। टिहरी में इसे भिलंगना और देवप्रयाग में अलकनंदा नदी आकर मिल जाती है। देखिए, ये क्वेश्चन बराबर पूछा जाता है कि अलकनंदा और भिलंगना जो एक साथ जब मिल जाता है तो वो कौन सा स्थान में मिलता है? तो देवप्रयाग में। भागीरथी और अलकनंदा को संयुक्त रूप से ही गंगा कहा जाता है, यानी भागीरथी और अलकनंदा दोनों को मिला करके ही क्या कहलाता है? गंगा कहलाता है। गंगा हरिद्वार में मैदानी भागों में प्रवेश करती है। ये भी इम्पोर्टेंट बात है कि गंगा जो मैदानी भागों में प्रवेश करती है वो कहाँ पर? हरिद्वार में। ठीक है, गंगा झारखंड की सीमा पर स्थित राजमहल की पहाड़ियों के उत्तर की ओर प्रवाहित तो होती हुई पश्चिम बंगाल के फरक्का नामक स्थान पर यह बांग्लादेश में प्रवेश करती है। मैं इसके बारे में बता दूं, फरक्का बैराज भारत का सबसे लंबा बैराज है, 2245 मीटर इसकी लंबाई है। ठीक है, और जब ये बांग्लादेश में प्रवेश करती है तो बांग्लादेश में इसे पद्मा के नाम से जाना जाता है। बांग्लादेश में यह ब्रह्मपुत्र यानी कि जमुना से मिलने के बाद संयुक्त धारा के रूप में आगे चलकर मेघना में मिल जाती है एवं मेघना के नाम से ही बंगाल की खाड़ी में अपने जल का त्याग करती है और अपने मुहाने पर विश्व के सबसे बड़े डेल्टा का निर्माण करती है, जिसको हम लोग क्या कहते हैं, ये सुंदरवन का डेल्टा। ठीक है, गंगा ब्रह्मपुत्र का यह डेल्टा हुगली और मेघना नदियों के बीच बनता है। ठीक है, इसको देख लीजिए, नदी प्रणाली कौन कौन सी नदियां कहाँ है, मैप के सहारे आप देख सकते हैं। अलकनंदा नदी चमोली, टिहरी और पौड़ी गढ़वाल जिलों से होकर बहती है। चमोली जिले की नगर पंचायत बद्रीनाथ अलकनंदा के तट पर अवस्थित है। आदि शंकराचार्य द्वारा चार पीठों में से बद्रीनाथ बद्री एक बद्रीनाथ में स्थित है। यानी आदि शंकराचार्य के द्वारा चार पीठों का निर्माण किया गया था, जिसमें एक बद्रीनाथ में स्थापित है। केदारनाथ से रुद्रप्रयाग की ओर बहने वाली नदी मंदाकिनी है। यह चोराबाड़ी ताल से निकलती है तथा सोनप्रयाग में काली गंगा से मिलती हुई आगे बढ़ती है। अतः केदारनाथ से रुद्रप्रयाग के मध्य प्रभावित होने वाली नदी मंदाकिनी है। रुद्रप्रयाग में मंदाकिनी अलकनंदा से मिलती है। केदारनाथ मंदाकिनी नदी के तट पर अवस्थित है। कर्णप्रयाग में अलकनंदा नदी से पिंडर नदी मिलती है और अलकनंदा शिवलिंग शिखर के उत्तरी पूर्व में अलकापुरी स्थित संतो पंत शिखर से हिम के हिमनद से निकलती है। हिमालय से निकलने वाली बहुत सारी बहुत सी नदियां आकर गंगा में मिलती है, जिनमें प्रमुख है, ठीक है, रामगंगा, शारदा, घाघरा, गंडक, कोसी, यमुना। यमुना नदी हिमालय के यमुनोत्री हिमानी से निकलती है। यह गंगा के दाहिने किनारे के समानांतर बहती है तथा प्रयागराज में गंगा से मिल जाती है। ठीक है, शारदा नदी नेपाल हिमालय में मिलान हिमाल हिमानी से निकलती है। प्रारंभ में इसे गौरी गंगा कहते हैं। भारत नेपाल सीमा पर इसे काली नदी कहा जाता है। उत्तर प्रदेश के बाराबंकी जिले में यह घाघरा से मिल जाती है। कोसी नदी नेपाल हिमालय से निकलकर गंगा नदी में मिल जाती है। प्राय मार्ग बदलने की प्रवृत्ति के कारण इसमें भीषण बाढ़ आती है, इसी कारण इसे बिहार का शोक भी कहा जाता है कोसी नदी को। गंडक नदी हिमालय नेपाल हिमालय से निकलकर पटना के निकट सोनपुर में गंगा से मिल जाती है। त्रिवेणी नहर, देखिए बहुत बार एक क्वेश्चन पूछा गया है, त्रिवेणी नहर में गंडक नदी से पानी आता है। प्राय क्वेश्चन पूछा जाता है कि त्रिवेणी नहर को पानी कहाँ से मिलता है, तो गंडक नदी से मिलता है। ठीक है, यह पश्चिमी चंपारण जिले में स्थित है। रामगंगा नदी का उद्गम उत्तराखंड राज्य के पौड़ी गढ़वाल स्थित दूधा टोली श्रेणी से होता है। ठीक है, हिम यमुनो यमुना नदी यमुनोत्री हिमनद के बंदर पूंछ चोटी के पास उद्गमित हुई। इसकी प्रमुख सहायक नदियां चंबल, बेतवा, केन है। यमुना नदी की प्रमुख सहायक नदियां हैं चंबल, बेतवा और केन। ठीक है, अमरकंटक के पठार से निकलने वाली सोन गंगा के दक्षिणी तट के की मुख्य सहायिका है, जो पठार के किनारे पर जलप्रपातों की एक श्रृंखला बनाती हुई उत्तर दिशा की ओर बहती है तथा पटना के निकट गंगा में मिल जाती है। दामोदर नदी झारखंड के छोटा नागपुर क्षेत्र से निकलकर हुगली नदी के समुद्र में गिरने के पूर्व उससे मिलती है। दामोदर नदी में अचानक बाढ़ आ जाने के कारण इसे बंगाल का अभिशाप कहा जाता है। ठीक है, चंबल नदी मध्य प्रदेश की महू के निकट से निकलती है। यह पहले उत्तर दिशा में प्रवाहित होकर कोटा राजस्थान के निकट गॉर्ज का निर्माण करती है। यह नदी राजस्थान के सवाई माधोपुर और धौलपुर से होती हुई अंत में गंगा से मिल जाती है। ठीक है, गोमती नदी का उद्गम क्षेत्र गोमत ताल या फुलहर झील जिला पीलीभीत उत्तर प्रदेश में है। गंगा नदी की एकमात्र सहायक नदी जिसका उद्गम गंगा उद्गम मैदान में है। गोमती नदी के बारे में जानिए, एकमात्र नदी इसका उद्गम मैदान में है, उसका नाम है गोमती नदी, ठीक है, जो कि लखनऊ गोमती नदी के किनारे ही स्थित है। अब जैसे देखिए गंगा गंगोत्री हिमानी गोमुख बंगाल की खाड़ी में गिरती है, यमुना यमुनोत्री हिमानी बंदरपूंछ गंगा या प्रयागराज में मिल जाती है गंगा से, शारदा मिलान मिलाम हिमानी और ये घाघरा में मिल जाती है, कोसी गोसाई थान नेपाल हिमालय गंगा में मिल जाती है, गंडक नेपाल हिमालय गंगा में मिल जाती है सोनपुर पटना के पास, और आ, सोन नदी में और सोनपुर पटना के पास गंगा नदी में मिल जाती है, रामगंगा दुधाटोली श्रेणी ये गंगा में मिल जाती है, सोन अमरकंटक पठार गंगा में मिल जाती है, छोटा नागपुर पठार हुगली में कोलकाता के निकट मिल जाती है, चंबल महून में महू उत्तर प्रदेश से निकलती है, यमुना नदी में मिल जाती है, गोमत ताल फुलहर झील से निकलती है गोमती और ये गंगा में मिल जाती है। अब देखिए प्रश्न को जो ऑलरेडी पूछा गया है, गंगा नदी उदाहरण है पूर्ववर्ती अफवाह का। किसका उदाहरण है? पूर्ववर्ती अफवाह का उदाहरण है। बांग्लादेश में गंगा नदी को पुकारा जाता है किस नाम से? तो पद्मा नाम से पुकारा जाता है, ठीक है। उसके बाद देख लीजिए बांग्लादेश में प्रवेश करने के बाद गंगा नदी को किस नाम से जाना जाता है? तो पद्मा के नाम से जाना जाता है। उसके बाद देखिए बांग्लादेश में प्रवेशोपरांत गंगा पद्मा कहलाता है, ये हो चुका है। सुंदरवन का डेल्टा निर्माण करने वाली नदियां गंगा और ब्रह्मपुत्र है, ठीक है। उसके बाद देखिएगा गंगा बहुत ही प्रदूषित नदी है, जो नदी जितनी पवित्र होती है वह उतनी ही अधिक प्रदूषित होती है, ये सही है, परंतु आर गलत है। गंगा के जलोढ़ मृदा की गहराई भूमि सतह के नीचे लगभग 6000 मीटर तक है। उसके बाद देखिए निम्नलिखित कथनों का परीक्षण करें और नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर चुने। इसमें देखिएगा कि देव प्रयाग अलकनंदा और भागीरथी नदी के संगम पर स्थित है, रुद्रप्रयाग अलकनंदा एवं मंदाकिनी नदी के संगम पर स्थित है, अलकनंदा नदी बद्रीनाथ से बहती है। और देखिएगा केदारनाथ आदि शंकराचार्य द्वारा स्थापित सबसे बड़ा पीठ, सबसे बड़ी पीठ के रूप में मानी जाती है। इसमें एक और दो और तीन ये सही है, ठीक है। इसमें कौन कौन? एक, दो और ये तीन बिल्कुल सही है। उसके बाद देखिएगा हम लोग देखते हैं कि ये देखिए मैं आपको इसके तहत कोड दिया था, ठीक है। जैसे देखिएगा कि देवप्रयाग कहाँ कि कौन कौन से नदी, अधेभा मैं बताया था, अकपी मैं बताया था, इसको कोड के माध्यम से आप आसानी से याद कर सकते हैं, ठीक है। या फिर यहाँ पे देख लीजिएगा कि रुद्रप्रयाग, कर्णप्रयाग एवं देवप्रयाग का मिलान, और इसमें अलकनंदा क्रमशः अलकनंदा मंदाकिनी, अलकनंदा पिंडार, भागीरथी अलकनंदा से हो रहा है, जबकि नंद प्रयाग और विष्णु प्रयाग गंगा मंदाकिनी में सुमेलन नहीं है, ठीक है। चलिए, मंदाकिनी नदी किस जल प्रवाह अथवा मुख्य नदी से संबंधित है? तो राइट आंसर होगा अलकनंदा। उसके बाद पूर्वी धौली गंगा सहायक नदी है काली नदी की। उसके बाद निम्नलिखित स्थानों में से कहाँ पर भागीरथी एवं अलकनंदा नदी मिलती है? तो अधेवा यानी देवप्रयाग में। निम्न में से किस स्थान पर अलकनंदा तथा भागीरथी का संगम होता है? राइट आंसर है देवप्रयाग। उसके बाद देखिएगा निम्नलिखित नगरों में अलकनंदा एवं भागीरथी कहाँ मिलकर गंगा नदी बनाते हैं? देवप्रयाग में। ये साठ से बासठ bpsc में पूछा गया।
उस नदी का नाम बताइए जो केदारनाथ से रुद्रप्रयाग के मध्य बहती है, मंदाकिनी। उसके बाद निम्नलिखित में से किस नदी के तट पर बद्रीनाथ का प्रसिद्ध मंदिर स्थित है? राइट आंसर होगा अलकनंदा। उसके बाद भारत की सबसे बड़ी वह नदी कौन सी है? तो इसका राइट आंसर होगा गंगा, यानी गंगा नदी की 2525 किलोमीटर, गोदावरी चौदह सौ पैंसठ किलोमीटर, नर्मदा 1312 किलोमीटर, महानदी आठ सौ अंठावन किलोमीटर। भारत की सबसे लंबी नदी कौन सी है? तो गंगा है। उसके बाद भागीरथी नदी कहाँ से निकलती है? गोमुख नामक हिमानी से निकलती है। उसके बाद देखिएगा गंगा नदी की एकमात्र सहायक नदी, इसका उद्गम मैदान में है, चिन्हित कीजिए तो ये गोमती है जिसके किनारे लखनऊ शहर बसा हुआ है। इसमें देखिए दिल्ली और आगरा के मध्य वर्ष के अधिकांश समय में यमुना नदी मृत हो जाती है और यमुना असतत वाहिनी नदी है, ये सही है परंतु आर गलत है। ठीक है, निम्नलिखित नदियों में कौन एक एक यमुना की सहायक नदी नहीं है? तो इसका राइट आंसर होगा रामगंगा। ठीक है, यमुना नदी का उद्गम स्थान है कहाँ है? तो बंदरपूंछ है। ठीक है, निम्न में से कौन सी नदी यमुना नदी से नहीं मिलती है? तो सोन नदी यमुना नदी से नहीं मिलती है। निम्नलिखित में से कौन सी नदी चंबल में नहीं मिलती है? तो बेतवा जो है ये चंबल से नहीं मिलती है। ठीक है, बेतवा नदी कहाँ मिलती, किससे मिल जाती है? यमुना नदी से मिल जाती है। इनमें गंगा की कौन सी सहायक नदी उत्तर वाहिनी है? राइट आंसर होगा सी। ठीक है, यानी कि सोन नदी। उसके बाद देखिएगा निम्नलिखित में से कौन सी नदी गंगा नदी में बाएं से नहीं मिलती है? तो सोन नदी बाएं से नहीं मिलती है। कौन सी श्रेणी यमुना और सोन के मध्य जल द्विभाजक का कार्य करती है? राइट आंसर होगा कैमूर। निम्नलिखित में से किस नदी का जल ग्रहण क्षेत्र सर्वाधिक है? राइट आंसर हो जाएगा सोन। उसके बाद देखिए मोरी बंद डेल्टा निम्नलिखित में से किस डेल्टा का एक उपविभाग है? तो राइट आंसर हो जाएगा बंगला बंगाल डेल्टा। ठीक है, उसके बाद देखिए बत्तीस नंबर निम्नलिखित में से गंगा नदी घाटी का भाग कौन सी उपनदी है? तो इसका राइट आंसर उपर्युक्त में से कोई नहीं, यानी उत्तरी कोयल झारखंड से बहने वाली एक नदी है जो सोन नदी की एक सहायक नदी है। यह सोन नदी के दाहिने तट पर मिलती है। सोन नदी दक्षिण भाग से गंगा नदी में मिलने वाली दूसरी सबसे बड़ी सहायक नदी है जो पटना के पास गंगा में मिल जाती है। दक्षिणी कोयल नदी झारखंड व ओडिशा में प्रवाहित होती है। दक्षिणी कोयल नदी उत्तरी कारो नदी के साथ मिलकर कोयल नदी के रूप में प्रभावित होती जाती है, जो ओडिशा के राउरकेला के पास शंख नदी से मिलकर ब्राह्मणी नदी के नाम से प्रभावित होती है। बराकर नदी के बारे में देखें, दामोदर की मुख्य सहायक नदी है जो झारखंड के कोडरमा पठार से निकलकर हजारीबाग से होते हुए दामोदर में मिलती है। दामोदर निचली गंगा बेसिन में हुगली नदी से मिलती है। दामोदर नदी बेसिन गंगा नदी बेसिन का उप बेसिन है। इस प्रकार बराकर और उत्तरी कोयल नदी घाटी की उपनदियां हैं। अतः प्रश्न का सही विकल्प ई है। बिहार राज्य में गंगा के किनारे स्थित जिलों की संख्या कितनी है? बारह। ये बीपीएससी में पूछा गया 2019 में। उसके बाद बिहार के किस जिले में गंगा नदी सबसे लंबी है? तो राइट आंसर होगा पटना। तो इस प्रकार जो है गंगा नदी तंत्र से चौंतीस प्रश्न पूछा जा चुका है। ठीक है, आप इसको एक से दो बार जरूर देख लीजिए। बस आज के वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।